हेलो फ्रेंड्स, वालकम तो माई चैनल, बेबी मॉमी हेल्प मैं मेखा आपका अपने चैनल में दोस्तों बहुत बहुत स्वागत करती हूँ कैसे हैं आप लोग, I think सभी स्वस्थ होंगे और बहुत ही खुश होंगे दोस्तों, जब कोई शिशू जन्म लेता है, तो उसके सिर का आकार बहुत ही बदला हुआ रहता है जब normal delivery से बच्चे पैदा होते हैं, तो बच्चे जब जन्म लेते हैं, तो दबाओ के कारण बच्चे का सिर थोड़ा सा दब जाता है कभी-कभी आपने देखा होगा कि बच्चे का सिर थोड़ा से यहां से चप्टा हो जाता है, कभी यहां से कौन जैसा हो जाता है ऐसा नहीं है दोस्तों कि अगर बच्चे का सिर तब ऐसा है, तो जिंदिगी भर बच्चे का सिर वैसा ही रहेगा ऐसा नहीं होता है समय के साथ साथ बच्चे के सर की शेप चेंज हो जाती है और बच्चे का सर राउंड हो सकता है लेकिन आपको कुछ बातों का दिहान रखना होगा कि बच्चे का सर जो है बच्चों का सर चप्टा हो जाता है तो किन-किन बातों का ध्यान रखना होगा और आप या कर सकते हैं चलिए दोस्तों इस वीडियों बात करेंगे उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है अगर अभी तक आपनी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर ले और बैल आइकन का बटन दबाना ना भूले जिससे कि आपको मेरे आने वाले वीडियों का अब्डेट भी मिलता रहे चलिए दोस्तों वीडियों शुरू करते हैं बहुत लोग कहते हैं कि आप मालिश कीजिये सर को दबाईये, बच्चे का सर गोल हो जाएगा मालिश करना बच्चे के लिए अच्छा होता है बच्चे के सर पर गड़ भी होता है उसका भी आपको बहुत अधिक ध्यान रखना होता है उस पे नहीं कोई कंगी, नहीं हाथ, नहीं कोई दबाव आपको डालना है आप मालिश कर सकते हैं, बहुत ही हलके हाथों से बच्चे के सर की मालिश कीजिए से बच्चे को अच्छा लगता है लेकिन मालिश करते हुए आपको बिल्कुल भी बच्चे के सर को नहीं दबाना है बच्चे का सर दोस्तो बहुत ही नाजुक होता है अगर इस तरीके से आप बच्चे का सर दबाएंगे तो इससे बच्चे के सर पे गलत इफेक्ट भी पढ़ सकता है बच्चे की कोई नस भी दब सकती है, तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, आप कभी भी खुद से डॉक्टर बने की कोशिश ना करें, तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, दूसरी चीज है दूस्तो, राई का तक्या, देखें राई का तक्या काफी अगर आप बच्चे को सीधा रिटाते हैं तो ये जो बच्चे के सर का ये हिस्सा होता है ये पिलों के अंदर चला जाता है और बच्चे का जो सर है बिल्कुल फ्लैट नहीं होता है तो आप राई का तक्या बच्चे को लगा सकते हैं अगर डॉक्टर के साब से चले तो डॉ पर पर गाने के लिए बॉलते हैं। उससे पहले मना किया जाता है। लेकिन राइका तक्या थोड़ा सा जल्दी भी शुरू कर सकते हैं। इससे कोई भी नुक्सान नहीं होता है। तीसरा है कि अगर आपका बच्चा रंग बिरंगी खिलोने देखता है, खुश होता है, तो बच्चे का ध्यान भटकाने की कोशिश करें. आप बच्चे को colorful toys दिखाएंगे, बच्चे को इधर-इधर colorful toys दिखाएंगे, तो बच्चा अपनी गर्दन को move करने लगता है. move करने से आपके बच्चे की गर्दन एकी तरफ से flat नहीं होती है. एक और जी जो आप कर सकते हैं कि बच्चे को हमेशा करवट लिटा कर और change करकर के सुलाएं. देखे दोस्तों, जब आप बच्चे को एक ही position में लंबे समय के लिए सुलाते हैं, तो इससे बच्चे की जो सर ह वो चप्टा हो जाता है. तो आपको इस चीज़ को ध्यान रखना है कि अगर आपका बच्चा सो रहा है, तो पहले एक position में उसके बाद बच्चे को दूसरी तरफ से सुलाएं, इससे बच्चे का सर कभी भी चप्टा नहीं होगा. ध्यान आपको किन बातों का रखना है? इ बहुती खुश्बूदार तेल ना लगाएं, कोई कैमिकल योक्त पदार्त का बच्चे के सर पर इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है. उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपका ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, पसंद आय हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें. Thank you for watching Baby Mommy Help. Thank you. Namaskar.